एकमात्र प्रकार की शराब जिसे मनुष्य सुरक्षित रूप से पी सकते हैं, वह ethanol है। अन्य प्रकार की शराब का उपयोग हम सफाई और निर्माण के लिए करते हैं, पेय बनाने के लिए नहीं। उदाहरण के लिए मेथनॉल या मिथाइल alcohol कारों और नावों के ईंधन में एक घटक है। इसका उपयोग antifreeze, paint remover, windshield wiper तरल पदार्थ और कई अन्य उत्पादों के निर्माण के लिए भी किया जाता है। आइसोप्रोपेनॉल या आइसोप्रोपिल alcohol रबिंग alcohol का रासायनिक नाम है, जिसका उपयोग हम सफाई और कीटाणुशोधन के लिए करते हैं। मेथनॉल और इसोप्रोपानोल दोनों ही मनुष्यों के लिए जहरीले होते हैं, क्योंकि हमारे शरीर उन्हें विषाक्त पदार्थों के रूप में मेटाबोलाइज करते हैं, जो यकृत की विफलता का कारण बनते हैं। मेथेनॉल या रबिंग alcohol की थोड़ी मात्रा भी पीना घातक हो सकता है। ethanol या एथिल alcohol एक प्रकार की शराब है, जिसे दो अरब से अधिक लोग प्रतिदिन पीते हैं। इस प्रकार की शराब खमीर, चीनी और स्टार्च के किण्वन द्वारा निर्मित होती है। सदियों से लोगों ने अपने महसूस करने के तरीके को बदलने के लिए ethanol आधारित पेय जैसे बियर और वाइन का सेवन किया है। हालांकि ethanol का शरीर पर हानिकारक प्रभाव भी पड़ता है। मानव जिगर ethanol का चयापचय कर सकता है, लेकिन केवल सीमित मात्रा में। ethanol विषैला होता है, इसलिए यह समय के साथ यकृत, मस्तिष्क और अन्य अंगों को नुकसान पहुंचाता है। ethanol केंद्रीय तंत्रिका तंत्र को भी बाधित करता है, जिससे समन्वय और निर्णय बिगड़ जाता है। शराब पीने से व्यक्ति शराब की लत विकसित कर सकता है। मादक पेय पदार्थों की दो श्रेणियां हैं, डिस्टिल्ड और अनडिस्टिल्ड। बिना आसुत पेय को किण्वित पेय भी कहा जाता है। किण्वन वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा बैक्टीरिया या यीस्ट रासायनिक रूप से चीनी को ethanol में परिवर्तित करते हैं। शराब और बियर दोनों ही किण्वित बिना आसुत मादक पेय हैं। वाइनरी शराब बनाने के लिए अंगूरों को किण्वित करती है और ब्रुअरीज बियर बनाने के लिए जौ, गेहूं और अन्य अनाजों को किण्वित करती है। आसवन एक प्रक्रिया है जो किण्वन का अनुसरण करती है। प्रक्रिया एक किण्वित पदार्थ को शराब को उच्च सांद्रता के साथ परिवर्तित करती है। आसवन alcohol को पानी और किण्वित पदार्थ के अन्य घटकों से अलग करके केंद्रित करता है। शराब और स्प्रिट आसुत मादक पेय हैं।
इनमें बिना आसुत पेय की तुलना में मात्रा के हिसाब से अधिक alcohol होता है। सामान्य तौर पर एक डिस्टिल्ड अल्कोहलिक पेय में alcohol प्रूफ अधिक होगा। Alcohol बाय वॉल्यूम एबीवी और alcohol प्रूफ alcohol की मात्रा या पेय में alcohol की मात्रा के दो उपाय हैं। मात्रा के हिसाब से alcohol एक घोल में प्रति 100 मिलीलीटर ethanol के मिलीलीटर की संख्या है, जबकि alcohol प्रूफ मात्रा के हिसाब से alcohol के प्रतिशत का दोगुना है। उदाहरण के लिए, एक पेय जिसमें 50 परसेंट एबीवी है, वह 100 प्रमाण होगा। Alcohol की मात्रा के अनुसार विभिन्न प्रकार के मादक पेय बनाए जाते हैं। मादक पेय कई प्रकार के होते हैं, कुछ में दूसरों की तुलना में अधिक alcohol होता है। Alcohol की उच्च सांद्रता वाले मादक पेय अधिक तेजी से और छोटी खुराक में मादकता और विषाक्तता पैदा करने में सक्षम होते हैं। बियर दुनिया भर में सबसे लोकप्रिय मादक पेय है। दरअसल पानी और चाय के बाद बियर दुनिया में सबसे ज्यादा पी जाने वाली ड्रिंक है। बियर इतिहास का सबसे पुराना मादक पेय भी है। एक मानक बियर में, चाहे वह लेगर हो या एले, चार परसेंट से छह परसेंट एबीवी के बीच होता है। हालांकि कुछ बियर में alcohol की मात्रा अधिक या कम होती है। उदाहरण के लिए, लाइट बियर में केवल दो परसेंट से चार परसेंट एबीवी होता है, जबकि माल्ट शराब में छह परसेंट से आठ परसेंट के बीच एबीवी होता है। शराब एक और लोकप्रिय और प्राचीन मादक पेय है। मानक शराब में चौदह परसेंट से कम एबीवी है। शैंपेन, सबसे प्रसिद्ध स्पार्कलिंग वाइन, में लगभग 10 परसेंट से 12 परसेंट alcohol की मात्रा होती है। कुछ वाइन डिस्टिल्ड alcohol के साथ फोर्टिफाइड होती हैं। पोर्ट, मदीरा, मार्सला, वरमाउथ और शेरी फोर्टिफाइड वाइन के उदाहरण हैं। उनमें आमतौर पर लगभग 20 परसेंट एबीवी होता है। हार्ड साइडर। हार्ड साइडर किण्वित सेब का रस है। इसमें आमतौर पर लगभग 5 परसेंट एबीवी होता है। मीड। मीड पानी और किण्वित शहद के मिश्रण में 10 परसेंट से 14 परसेंट एबीवी होता है। साके। साके किण्वित चावल से बना एक प्रसिद्ध जापानी पेय है, जिसमें alcohol की मात्रा लगभग 16 परसेंट एबीवी होती है। जिन। जिन जुनिपर बेरीज से बनाई गई स्पिरिट है। इसमें भी 35 परसेंट से 55 परसेंट एबीवी हो सकता है।
ब्रांडी। ब्रांडी डिस्टिल्ड वाइन है। ब्रांडी में अल्कोहल की मात्रा 35 परसेंट से 60 परसेंट तक होती है। उदाहरण के लिए एक प्रसिद्ध ब्रांडी कॉन्यैक में 40 परसेंट एबीवी है। व्हिस्की। व्हिस्की किण्वित अनाज से बनी एक स्पिरिट है। व्हिस्की का एबीवी 40 परसेंट से 50 परसेंट तक होता है। रम किण्वित गन्ने या गुड़ से बने मोलेसिस में 40 परसेंट एबीवी की विशिष्ट अल्कोहल सांद्रता होती है। कुछ रम ओवरप्रूफ हैं, जिसका अर्थ है कि इसमें अल्कोहल की मात्रा कम से कम सत्तावन दशमलव पाँच परसेंट एबीवी है। अधिकांश ओवरप्रूफ रम आमतौर पर पचहत्तर दशमलव पाँच परसेंट एबीवी तक पहुंचता है, जो एक सौ इक्यावन प्रूफ के बराबर है। tequila. tequila एक प्रकार की शराब है। tequila का मुख्य इंग्रेडिएंट मैक्सिकन एगेव पौधा है। tequila की अल्कोहल सांद्रता आमतौर पर लगभग 40 परसेंट एबीवी होती है। vodka. vodka आमतौर पर किण्वित अनाज और आलू से बनी शराब है। संयुक्त राज्य अमेरिका में अल्कोहल की मानक मात्रा 40 परसेंट एबीवी है। एब्सिंथ विभिन्न प्रकार की पत्तियों और जड़ी बूटियों से बनी एक स्पिरिट है। इसका कोई सबूत नहीं है कि एब्सिंथ एक हेल्यूसिनोजन है, लेकिन इसमें अल्कोहल की मात्रा अधिक होती है। एब्सिंथ के कुछ रूपों में लगभग 40 परसेंट एबीवी होता है, जबकि अन्य में 90 परसेंट एबीवी होता है। एवरक्लियर एक अनाज आधारित स्पिरिट है जिसमें अल्कोहल की भारी मात्रा होती है। एवरक्लियर का न्यूनतम एबीवी 60 परसेंट होता है, लेकिन एवरक्लियर में पचहत्तर दशमलव पाँच परसेंट और पंचानवे परसेंट एबीवी भी हो सकता है। आशा है कि अब आप विभिन्न प्रकार के मादक पेयों के बीच के अंतरों को समझ गए होंगे। कृपया मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। कृपया प्रोत्साहन के लिए अपनी टिप्पणी दें।